Hello everyone, Vaishali ki recipe में आप सबका स्वागत है। आज हमने एक कप सूजी से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाया है। इसे बनाना बहुत ही इजी है। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक कप सूजी ली है, ये बारीक वाली सूजी है। इसमें डालेंगे हाफ कप दही। दही यहाँ पर हमने हल्का सा खट्टा लिया है और एक चम्मच यहाँ पर डालेंगे देसी घी। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो एक चम्मच ऑयल डाल दीजिएगा। इसे हम अच्छे से मिक्सी में पीस लिया है। ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। आप इसमें हल्का सा पानी डाल के और भी इसे पीस सकते हैं। मैंने इसे एक मिक्सिंग बाउल में निकाला है और इसमें पानी डालकर अच्छे से इसे स्मूथ बैटर बनाया है। हमें बैटर बिल्कुल इसी तरह चाहिए, इसी तरह कंसिस्टेंसी चाहिए। चलिए हम इसमें डालते हैं कुछ सब्जियां। एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप करके डाला है, एक शिमला मिर्च और एक टमाटर इसे भी बारीक चॉप कर डाला है और गाजर को भी हमने बारीक कद्दूकस करके डाला है। दो हरी मिर्च बारीक कट करके डाली है। इसे करेंगे अच्छे से मिक्स। सभी वेजिटेबल को अच्छी तरह से मिक्स करना है। देखिए आप इस बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। हमें बिल्कुल इसी तरह चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला, बिल्कुल इसी तरह चाहिए। अब इसमें डालते हैं कुछ सूखे मसाले। छोटा आधा चम्मच यहाँ पर जीरा डाला है, छोटा आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और छोटा आमचूर पाउडर और आधा नींबू का जूस, इसे भी निचोड़ देंगे। नींबू का जूस डालने से बैटर में अच्छे से खटास आएगी और नाश्ता खटास की वजह से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। चलिए स्वाद के अनुसार नमक डाल लेते हैं और छोटी आधी चम्मच यहाँ पर खाने का मीठा सोडा लिया है, इसे भी मिक्स कर लेते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करना है। मीठा सोडा डालने से बैटर काफ़ी ज़्यादा फूल जाता है, एकदम हल्का सा हो जाता है। ये देखिए इस इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स किया है। अब यहाँ पर हमने इस तरह से एक प्लेट ली है, स्टील की प्लेट ली है। इसे हम घी लगाकर अच्छे से ग्रीस करेंगे। हाथों से ही घी लगाएंगे ताकि अच्छे से लग जाएगा। इसे अच्छे से घी लगाया है। अब इसमें डालेंगे बैटर। सभी बैटर को हम इस प्लेट में डालेंगे। हमें इसे स्टीम नहीं करना है, इसे पकाना है, इसलिए हम इसके ऊपर डालकर हमें पकाना है। अगर आपको स्टीम करना चाहते हैं तो आप किसी भी स्टीमर में इसे सेट कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे डायरेक्ट पकाऊंगी। तो पकाने से ऊपर से एकदम क्रिस्पी बन जाता है नाश्ता। यहाँ पर हमने एक पैन ली है, इसके ऊपर डालेंगे सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल डालने से हमारा नाश्ते का लुक बहुत ही बढ़िया से आ जाता है। और छोटी आधी चम्मच यहाँ पर हमने राई ली है। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और गैस के फ्लेम हमें लो ही रखनी है। लो हीट पर हमें इस नाश्ते को पकाएंगे। हल्का सा सफ़ेद तिल ब्राउन कलर का होने लगे तो हम इसके ऊपर नाश्ता रखेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने एक प्लेट ली है और प्लेट सीधे मैंने पैन में टर्न की है।
और साइड से जो निकला हुआ बैटर है वो हम चम्मच से निकाल देंगे। ये देखिए, अब इसे हम पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम हीट पर पकाना है। पाँच मिनट के बाद हम इस प्लेट को निकालेंगे। ये देखिए, इस तरह से चाकू के साइज़ से निकाला है। प्लेट को हम निकाल कर साइड में रख देंगे और नाश्ते को अच्छी तरह से शेप देना है। देखिए, मैंने इसी तरह से चाकू से इस नाश्ते को राउंड शेप दिया है। नीचे से नाश्ता सेक चुका है, बस ऊपर से हमें हल्का सा ड्राई होने का इंतज़ार करना है। इस तरह से लीड रखने के बाद ऊपर से हल्का सा ड्राई हो चुका है। अब हम इस नाश्ते को टर्न करेंगे। ये इजीली टर्न हो जाता है। देखिए, काफ़ी ज़्यादा फूल चुका है नाश्ता। मैंने इस तरह से चम्मच से इसे टर्न करने की कोशिश की है। ये देखिए, एकदम इजीली इसे टर्न हो चुका है और इसमें जो राई डाली थी इसका लुक बहुत ही बड़े से आ रहा है। और साइड में हमने फिर से एक चम्मच घी डाला है। घी डालने से इस नाश्ते की खुशबू बहुत ही बड़े से आ जाती है। आप ऊपर से देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्रिस्पी हो चुका है। नीचे से भी हमने पाँच मिनट के लिए पकाया है। चलिए फिर से हम इसे टर्न करते हैं। दोनों साइड से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, एकदम क्रिस्पी बन चुका है और अंदर से एकदम सॉफ्ट है नाश्ता। खाने में इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए कितना बढ़िया से नाश्ता फूल चुका है। अब इस, इसे प्लेट में निकाला है ठंडे होने के लिए। देखिए इसका लुक कितना बढ़िया से आ रहा है। इसे देखते ही मुंह में पानी आ जाता है और खाने में सच में फ्रेंड्स पर्सनली बोल रही हूँ, आप इस तरह का नाश्ता ज़रूर बना के देखिएगा और बाद में मुझे कमेंट करके भी बोल दीजिएगा कि नाश्ता कैसे बना है। मैंने इस तरह से इसे चाकू से कट किए हैं। आप चाहे तो इसे पिज़्ज़ा कटर से कट कर सकते हैं, जैसे अपने आपको मन चाहे शेप दे सकते इसे। मैंने इस तरह से त्रिकोणा शेप दिया है, जैसे पिज़्ज़ा का होता है ना, इस तरह से मैंने दोनों साइड से कट लगाया है। मैं आपको अंदर से भी दिखाती हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट है और ऊपर से कितना ज़्यादा क्रिस्पी। ये देखिए, इसके अंदर के जो वेजिटेबल्स है उससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया से इसका लुक आया है। आप इसे अपनी मनपसंद की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर टोमेटो केचप के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, कल फिर मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए take care and thanks for watching.